Welcome back in this video. Bihar लोक सेवा आयोग ने परीक्षा शिड्यूल जारी किया। शिक्षक भर्ती परीक्षा 7 दिसंबर से होगी। जी हाँ दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग ने परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है और शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है, द्वितीय शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है 7 दिसंबर से होगी। दोपहर 12 बजे से लेकर के 2:30 बजे तक परीक्षा होगी और 16 दिसंबर को परीक्षा संपन्न होगी। बीपीएससी ने गुरुवार को जारी कर दिया है। दूसरे चरण की परीक्षा 7 दिसंबर से शुरू होगी। परीक्षा 7, 8, 9, 10, 14, 15 व 16 दिसंबर को दोपहर 12 बजे से लेकर के 2:30 बजे तक राज्य के विभिन्न जिलों में होगी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण की परीक्षा का शेड्यूल बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है। दूसरे चरण की परीक्षा 7 दिसंबर से शुरू होगी। परीक्षा 7, 8, 9, 10, 14, 15 व 16 दिसंबर को दोपहर 2 बजे से 2:30 बजे तक राज्य के विभिन्न जिलों में आयोजित की जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देंगे, ऑल पर क्लिक कर देंगे ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलेंगे। आइए देखते हैं क्या है अपडेट। आयोग ने परीक्षा एक पाली में आयोजित करने का फैसला लिया है। पहले चरण की शिक्षक भर्ती के लिए विभिन्न स्तरों पर कई चरणों में परीक्षा हुई थी। जी हाँ दोस्तों, इस बार परीक्षा का जो आयोजन है प्रथम पाली में, एक पाली में आयोजित करने का फैसला लिया गया है। पहले चरण की शिक्षक भर्ती के लिए विभिन्न स्तरों पर कई चरणों में परीक्षाएं हुई थी। पहले चरण में बचे पद भी इसमें शामिल किए जाएंगे। दूसरे चरण की हो रही भर्ती में शिक्षकों के 1,22,286 पद भरे जाएंगे। इसमें बीपीएससी ने शिक्षा विभाग के तहत 69,706 और पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत कुल 916 शिक्षकों के पद पहले जारी कर दिया है। इसके साथ ही पहले चरण में शिक्षक नियुक्ति से बचे 50,263 और अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत कुल 1,401 पदों पर बहाली होनी है। इसके साथ ही बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने गुरुवार को एक्स पर जानकारी दी कि इस बार ओएमआर सीट भरने का तरीका बदला रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ओएमआर सीट में कुछ परिवर्तन हुआ है। इस बार द्वितीय चरण की शिक्षक बहाली में क्या हुआ है तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक, सभी डिटेल जानकारी आपको यहाँ मिलने वाली है। तिथि व विषय। जी हाँ दोस्तों, अगर बात की जाए परीक्षा तिथि और विषय की तो 7 दिसंबर को संगीत, कला, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत वर्ग 9 से 10वीं व अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के तहत वर्ग छठी से 10वीं के लिए की जाएगी। 8 दिसंबर की बात की जाए तो हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत एवं कंप्यूटर शिक्षा विभाग के अंतर्गत वर्ग नौवीं से दसवीं, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत वर्ग नौवीं से दसवीं संगीत कला विषय को छोड़कर के अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत छठी से दसवीं संगीत कला विषय को छोड़कर। नौ दिसंबर की बात की जाए तो गणित एवं विज्ञान, सामाजिक विज्ञान शिक्षा विभाग के अंतर्गत छठी से आठवीं विषय भाषा हिंदी एवं अंग्रेजी, वो पिछड़ा वर्ग व अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत वर्ग छठी से आठवीं तक। दस दिसंबर की अगर बात की जाए तो अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू शिक्षा विभाग के अंतर्गत छठी से आठवीं। और चौदह दिसंबर की बात की जाए तो प्रधानाध्यापक पद के लिए पिछड़ा व अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण के तहत। पंद्रह दिसंबर की अगर बात की जाए तो पहली से पांचवी सभी विषय सामान्य उर्दू, बांग्ला शिक्षा व अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग। सोलह दिसंबर की अगर बात की जाए तो कक्षा ग्यारहवीं से बारहवीं सभी विषय शिक्षा विभाग, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग और अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग। तो यह था परीक्षा विषय, परीक्षा तिथि व विषय से संदर्भित प्रमुख तिथियां और विषय। किसी ने किया परीक्षा के ओएमआर में बदलाव। जी हाँ दोस्तों, बड़ा बदलाव किया गया है। बीपीएससी ने किया परीक्षा के ओएमआर सीट में बदलाव। रोल नंबर व विषय का अब गोला भरना होगा। जी हाँ दोस्तों, रोल नंबर व विषय का अब गोला जो है सर्कल उसे भरना होगा। आइए देखते हैं। सेवा आयोग बीपीएससी ने दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के ओएमआर सीट में बदलाव किया गया है। इस बार अभ्यर्थियों को रोल नंबर को अंक में लिखने का विकल्प नहीं मिलेगा। इसके साथ विषय को लिखने के लिए भी अलग से कॉलम नहीं रहेगा, बल्कि ओएमआर पर रोल नंबर और विषय के लिए सिर्फ गोलाकार को भरना होगा। जिन अभ्यर्थियों का जो रोल नंबर होगा उसके अंक के सामने वो सिर्फ गोला को भरेंगे। इसकी जानकारी बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने एक्स पर गुरुवार को दी है। जी हाँ दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग ने दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के ओएमआर सीट में कुछ बदलाव किया है। क्या है बदलाव? तो इस बार अभ्यर्थियों को रोल नंबर को अंक में लिखने का विकल्प नहीं मिलेगा। इसके साथ विषय को लिखने के लिए भी अलग से कोई कॉलम नहीं रहेगा, बल्कि ओएमआर पर रोल नंबर और विषय के लिए सिर्फ गोलाकार को भरना होगा। जिन अभ्यर्थियों का जो रोल नंबर होगा उसके अंक के सामने वह गोला को भरेंगे। इसकी जानकारी बीपीएस बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने एक्स पर गुरुवार को दी है। बता दें कि प्रथम चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में रोल नंबर और विषय को लिखने में हजारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने गलती की थी। इसके बाद वे उसे सही करने के लिए बीपीएससी कार्यालय का चक्कर लगाते रहे। बाद में बीपीएससी ने सुधार का मौका दिया था, लेकिन इस बार अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने स्पष्ट कर दिया है कि गलत भरने वाले अभ्यर्थियों को सुधार का मौका नहीं दिया जाएगा। इस कारण ओएमआर को सावधानी पूर्वक भरें। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि प्रथम चरण की शिक्षक नियुक्ति में रोल नंबर और विषय को लिखने में हजारों की संख्या में कैंडिडेट्स ने गलतियां की थी। इसके बाद से उसे सही करने के बाद बीपीएससी कार्यालय का चक्कर लगाते रहे। बाद में बीपीएससी ने सुधार का मौका दिया था, लेकिन इस बार अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने स्पष्ट कर दिया है कि गलत भरने वाले अभ्यर्थियों का सुधार का मौका नहीं दिया जाएगा। इस कारण ओएमआर को सावधानीपूर्वक भरना होगा। गलत भरने पर कंप्यूटर कर देगा रद्द। ओएमआर को काफी सावधानीपूर्वक भरना होगा। बीपीएससी अध्यक्ष के अनुसार अगर कोई अभ्यर्थी अपना रोल नंबर या विषय गलत करेंगे तो ऐसे ओएमआर को कंप्यूटर अपने आप रद्द कर देगा, क्योंकि ओएमआर की जांच कंप्यूटर के माध्यम से की जाती है। ऐसे में गलत रोल नंबर और विषय का मिलान नहीं हो पाएगा और ऐसे ओएमआर रद्द हो जाएंगे, फिर दोबारा सत्यापन का मौका नहीं मिल पाएगा। गलत भरने पर कंप्यूटर इसे रद्द कर देगा। बीपीएससी अध्यक्ष के अनुसार अगर कोई अभ्यर्थी अपना रोल नंबर या विषय गलत करेंगे तो ऐसे ओएमआर को कंप्यूटर स्वतः जो है रद्द कर देगा, क्योंकि ओएमआर सीट की जांच कंप्यूटर के माध्यम से की जाती है। ऐसे में गलत रोल नंबर और विषय का मिलान नहीं हो पाएगा और ऐसे ओएमआर रद्द हो जाएंगे, फिर दोबारा सत्यापन का मौका नहीं मिल पाएगा। अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने दी जानकारी, रोल नंबर के अंक भरने की प्रविष्टि नहीं रहेगी। 25 तक करें आवेदन। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए 25 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। परीक्षा 7 से 10 दिसंबर के बीच ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, 25 तक आवेदन कर सकते हैं और परीक्षा जो है 7 से 10 दिसंबर के बीच ली जाएगी। छेड़छाड़ पर रद्द होगा। अध्यक्ष के मुताबिक ओएमआर पर पहले से प्रश्न पत्र संख्या प्रिंटेड रहेगी। ऐसे में उस संख्या के साथ अगर अभ्यर्थी किसी तरह का छेड़छाड़ करेंगे तो उनको ओएमआर को रद्द किया जा सकता है। तो यह था महत्वपूर्ण अपडेट कि रोल नंबर व विषय का अब गोला भरना होगा। बीपीएससी ने किया परीक्षा के ओएमआर में बदलाव। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं, ऑल पर क्लिक कर सकते हैं ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।